हेलो एवरिवान वेलकम बैक तो माई चैनल गाइस मैं एक और नियू रीडिंग के साथ आ गई हूँ कैसे हैं आप सब आई होब कि सभी अच्छे हैं खुश्यार अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं तो आप सभी के लिए जो मैं रीडिंग करने वाली हूँ अभी ट अगर आप यहां पर नए हैं और आपको नहीं पता मेरे सेकेंड चैनल के बारे में मेरा सेकेंड चैनल है ट्रिपल सेवन सोल चैरो महां मॉर्निंग में मैंने एक रिडिंग आज अप्लोट की थी तो आप जाकर देख लेना अगर आप इंट्रस्टेड हैं चैनल का लिंक आ आप लोगों को पता नहीं कोई अकाउंट है तो आप लोग इतना तो अलर्ट रहिए कि मैंने अपने इंस्ट्राग्राम आईडी का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है वही औरिजिनल आईडी है मेरी तो अगर कोई और आपको रिक्वेस्ट करनती है कि आप उन मैसेजिस को इग्नॉर करें और बिल्कुल भी उसको सीरियसली ना ले बिकॉस मैंने तो लिंक दिया हुआ है तो वही जैनुएन और ओरिजिनल लिंक है मेरे इंस्ट्राग्राम आईडी का तो आप क्यों परिशान हो रहे हैं क्यों पजल हो रहे हैं बिल और कभी कबार में मैसेजिस का रिपलाई दे देती हूँ लेकिन पर्सनल रीडिंग तो मैंने आज तक कभी अनॉंस्मेंट भी नहीं किया है कि मैं पर्सनल रीडिंग करने लगी हूँ अभी मैं कोई पर्सनल रीडिंग नहीं कर रही हूँ और आप लोगों को पता होना चा तो अगर आपको कहीं से भी कोई भी request आती है because यहाँ पर बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो fake हैं, fraud हैं आप लोगों के पैसे, you know उनको पैसे चाहिए इसलिए वो ऐसे काम कर रहे हैं, गलत काम कर रहे हैं ठीक है? अलर्ट रहे हैं और smart बनी है क्योंकि मैंने तो आपको link दिया हुआ है अगर वहाँ से कुछ आता है तो वो ठीक है, otherwise फिर fraud है यह मान के चलिए आप और जो भी लोग आपको comment section में गुरु मा, गुरु जी, बाबा जी का number भेज रहे हैं या फिर मेरे बोल रहे हैं कि यह number ma'am का है तो भी आप यकीन मत कीजिए क्योंकि जब मुझे number देना होगा न तो वो आपको screen पर अभी जैसे reading की जो screen आपके सामने है मैं screen पर ही डालूँगे अपना number और वही original number होगा इसलिए बिल्कुल भी परिशान मत होई अभी मैं कोई personal reading paid reading नहीं कर रही हूँ अभी मैं सर्फ youtube पर ही काम कर रही हूँ आप सभी लोगों के लिए ठीक है चलिए अब reading पर आते हैं क्या चल रहा है आपके person के दिल में आपको लेकर right now four of wands का पहला card है एडीज लियो सैज four of pentacles oh two four 44 master number we have the star Aquarius two of pentacles Taurus, Virgo and Capricorn seven of cups Cancer, Scorpion, Pisces sun oh wow star and sun four of swords wow angel number triple four यहां पर आगया है strength Leo universe the world card and we have page of wands temperance है बार्ण देक से आगया है यहां पर जो चीज़े मुझे दिख रही है sign तो यहां पर है Scorpio, Thoris, Leo, Aquarius, Sagittarius and Aquarius यह मुझे major sign दिख रहे है अदरवाइस elements सारे है zodiac signs सारे है लेकिन जो major दिख रहे थे वो बता दिए यहां पर मुझे आपके person confused लग रहे है आपको लेकर confused है यह समझ नहीं आ रही है इसको क्या action लेना है right now एक तरफ इसका मन करता है कि आपको शादी के लिए propose कर दे लेकिन दूसकी तरफ इसका मन करता है कि अभी अभी नहीं surrender कर चुके है कभी लगता है कि surrender करना ठीक है कभी लगता है कि शादी के लिए प्रपोस करना ठीक है कभी आपके साथ बहुत ज़ादर spiritual vibes, positive vibes feel करते हैं तो कभी एकदम से आपके साथ disconnect हो जाते हैं बहुत ही ना mixed feeling है right now आपके person की इसे तो कहते हैं healing जब तक के conclusion तक नहीं पहुँचेंगे ये एक decision नहीं ले पाएंगे बहुत strength बनाई हुई है इस person ने क्योंकि कहीं न कहीं आपर जो ये star और जो sun का card है ये clear बता रहा है कि आपके बीच में एक spiritual connection है true connection है unique connection है clear मुझे यहाँ पर vibes आ रही हैं बट still आपके person अभी चाहते नहीं रिवील करना कुछ भी four of pentacles मुझे clear यह बता रहा है अभी आपके person puzzled है और ये नहीं चाहते कि कुछ भी रिवील करें और उपर से confused है right now universe से हमेशा बात करते हैं आपके person आपकी तरह कि इसको clarity मिले और एक conclusion मिले बट अभी लगता right time नहीं है right moment नहीं आया है कुछ ना कुछ ऐसा भी मैं आपर देख रही हूँ ये person बहुत positive रहने की कोशिश करते हैं परिशान हो रहे हैं आजकल ये continuously सोच रहे हैं आपके बारे में और एक conclusion नहीं मिल रहा है इसको थोड़ा सा upset है ये person अभी ऐसा मैं याँ देख रही हूँ ये दो cards आए हमारे पास intimacy and emotional freedom self respect resolving conflict luminosity soulmates guys यहाँ से जो cards आए है ना ये मुझे बता रहे हैं कि इस person को देखो आपके साथ बहुत deep connection फील होता है एक soulmate connection फील होता है इस person को आपके साथ और आपके साथ जितना भी इसका heart hurt दिख रहा है मुझे hurt में तो है ये person confused है hurt है समझ नहीं आ रही करना क्या है कैसे करना है फोड़े puzzle दिख रहे हैं इसकी soul तो चाहती यही है ये person बहुत जदा इस बात को admire करते हैं कि आपके आपके सेल्फ रिस्पेक्ट बहुत important है आपके लिए और आप इस person को आपने कभी भी emotionally torture नहीं करा हमेशा इसको emotional level पर free रखा है जो यह चाहते थे करना आपने इसको अलाओ किया है एक यू नो एक enough space दिया इस person को तो यह इन सारी चीजों की नह बहुत respect करते हैं ठीक है यह चीजे में यह आपर देख रही हूँ luminosity का मतलब है definitely आप इस person को काफी attract कर आ रहे हो काफी attraction मिल रहा है इस person को ठीक है और देख लेते हैं और क्या feelings है यह बहुत जदा equations बन रही है यह person थोड़े से परिशान है problem में दिख रहे हैं अभी एक conclusion नहीं मिल पा रहा है इस person को six of swords and the lovers but still यह आपके साथ एक lovers connection feel कर रहे हैं इसको reconciliation करने का मन करता है ठीक है lovers and reconciliation आप देखो यहां से temperance का भी card है तो yes यहाँ पर धीरे धीरे ही सही लेकिन progress मुझे नजर आ रही है इसके दिल से जो यह करने की कोशिश कर रहे हैं यह lovers connection feel करते हैं आपको feel करते हैं और यह person चाहे कितने भी obstacles हो बट यह स्टिल आपको भुला नहीं पा रहे हैं messages देख लेते हैं guys जल्दी से messages हैं आपके लिए okay यह कुछ messages हैं इनको देख लेते हैं the love was so intense that it scared me the love was so intense that it scared me so the love was so intense that it scared me the whole twin flame stuff sometime scares me तो उसको twin flame stuff ना धराता है कभी-कभी scared है इसका मतलब puzzled है, scared है I love you, I love you कह रहे हैं आपको because of you I know my worth I am worthy, okay I don't know how to express my love to you so I keep it inside everything I do reminds me of you I want to contact our mutual friends to ask about you you are my home I have so much regret I hope you are happy and I will propose to you yes guys, so these messages are you, your person this is a confused puzzle you should pray and manifest so that you get a path and manifest it in your life and your healing process so these are your feelings I hope that this reading resonate with you, you like so now guys, bye take care